ज़ल्दी से शुरू करते हैं जाहरी सी बात है अंडे का मास्कम बना रहा हैं तो सब दो कड़ाले अंडा तो चाहिए होगा लेकिन हमें पूरा अंडा नहीं चाहिए अंडे की सफैथि चाहिए हमें 2 चमज अंडा कोई सा भी आप इस्तमाल कर सकते हैं कि मुझे पता है कमेंट्स में कुछ लोग ये भी पूचियेंगे कि अंडा देशी चल सकता है तो अंडा देशी भी चल जाएगा अचा जी दो चमज मैंने अंडेकी से पाइदे के लेली आप इसमें बाकी चीज़ एड करने वाली ज़रा तवज्य से देखेगा सबसे पहले मेरे पस मैदा है आप मुझतानी मटी भी इस्तमाल कर सकते हैं आपने तक्रीब एक चमज इसमें मैदे कर डालना है आप चतना ज्यादा बनाना चाह रही है उस से एक लेड चमज मैदे कर लें उसके पाद जो हम इसमें तीसरे चीज़ शामिल करने वाले है वह आई शहद्युआब जिन लोगों को शहद नहीं करता वह इसको ना डाले त लेकिन अगर डालने तो आपका रिजल्ट जो है वो पहड़ जाएगा आदा टी स्पून सिरफ ज्यादा शायद नहीं डालेंगे इसमें तीन चीज़ें हो गए चोत्य नमबर पर इसमें मैं एड करूंगी बेकिंग सोडा जो खाने वाला सोडा कुक था पकाने में सिर्ण रिख में स्कूल उड शामेदा वाला जो दोग च्हे Representatives कि उसमें प्र yogi Pr Fach तमाम चीज़ें जब आप इसमें शामिल करेंगे तो आप लेखेंगे कि यह ब्लीच की तरह फूलना शुरू हो जाएगे इस तरह से प्लीच क्रीम पूल की फूल की शकल में आ जाती है इसी तरह से प्लीच पे हमारी हॉममेड ब्लीच बनेगी इसके बाद आपको बताते हैं कि आपने इसको फूरी अप्लाइन नहीं करना जासे आपने इसको इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि यह एक जान हो जाये बिल्कुल फॉर्म की शकल में आ गया है अब आपने इसको तकर एक तरह से खोड़ देना ताकि अज़ता है क्योंकि इसको अप्लाइ करना कापी मुश्किल होगा जरा तो कहीं लगेगा कहीं नहीं लगेगा और रसीप इसकी तरह से थे प्लाइकर नहीं आगी अगर आप इ एक तरह मिनट के बाद आप देखें कि इसको अपने असली हालत में आप इसको अप्लाइ करना असार रहेगा आप चाहें तो इससे स्टेज पे इसमें थोड़ा मैदा ओर या मुलतानी मटी यानि कि अदर एक चीज आपने पहले मैदा मिलाए तो मैदा ही मिलाएंगे मुलत इसको दसनेट लगा रहने देगे ड्राइ हो जाएगा तो उसके बाद आप इसके उपर दूसरा कोट दूसरी लियर और अप्लाइ करेंगे तो आप मैं आपको करके दिखा दियू इसको आपने अगर हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा इसमें डाला है तो आप इसे अपने च चैनल को सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे सुरख बटन अगर आरहा है जिसके उपर सबस्क्राइब लिक हागा तो इसके साथ एक प्वेली का बटन बनेगा उस गंड़ी पर क्लिक करना नहीं बूलना आपके इससे आपको जैसे मैं नई जोड़ दिया और तक्रीबर इसको पंद्रा मिनट जोड़ने के लिए लगे थे उसके उपर मैंने एक लेयर कुछ से और अपलाई कर ली थी तो यह दो लेयर है मेरे हाथ के उपर जाए और आप देख रहे हैं कि दूसरी लेयर जल्दी ड्राय हो जाती पहली लेयर को ड्रायर अपलोड जाए और आपके लिए लोगों ने पूछा मैंने वीडियो अपलोड वी क्यों हैं बड़कि आपके टाइम के पाथ अपलोड किया है अगर आपके चेरे पर उपन पोस्त प्रॉब्लम है उस पर अप्लाई करें चेर मासाम बंद बने के लिए इसकिन को टाइट कर अपके लिए इसकिन पर अपको बताने के लिए इसके उपर थर्ड टेयर अपलाई करके दिखाए मतलब के तो लियर काफी होंगी आपकी स्किन पर डिप्रेंट करते है अगर थीक बनाया तो एक ही लियर काफी है अप फाइनली मैंने इसको बश कर लेने के बाद रिजल्ट आपके सामने है कि मेरा सेकेंड एंड देख लीजिए इन दोनों में काफी स्ज्यादा फरकिया अगर आप गौर से देखे तो लेफ्ट एंड मेरा काफी फ्रेश नजर आ रहा है और काफी प्राइट के निसपर और एक गम से आपकी स्किन पर ग्लू आएगा चेरे पर अप अब यह स्किन पर लास्ट पर ग्लॉशन के सामने है तो जन लोगों को थे नहीं मैता वो नएएगा उप्ते लोशन पर नाइक्षिंग कर सकें तो स्किन लोशन पर उखे एक भीज़ एक लिच पर आप दोंग तो आपके लास्ट पर एक घुल दिर के लिचे दो वर्यार ब और यह वैसे भी पीच में शामी करें तो आपकी पीच का रिजर्ट डेबल कर जाते हैं और इसा हार वीडियो में आप लोगो इसलिए बताती हूँ कि बहुत सारे दोस्त नहें होते हैं तो उनको पुरानी वीडियो का नहीं पता चलता है अब एक तेर मिनट इसका मसाज करें अगर बस इसको छोड़ते हैं इसको आपने अगर 10 तेन या 15 तेन रेगुलर्ली कर लिया तो मेरा ख्याल है कि उसके बाद आपको किसी भी वाइटिंग टिप वाइटिंग मास्क या प्रिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी लेकिंग आपने गेनी के एक दफार रिजर्ट आगया तो इसको छोड़कि आप इसका परक देख सकते हैं दोनों हाथ में तो आप इवन के सिर्फ जबब क्रीम भी रात को लगाते रहे या पैरन लगी रहे पर लगाते रहे तकि आपको समझ भ्यान की इसको पर्मनेंट वाइटिंग क्याते है क्योंकि आपको फिर कोई खास टेंशन नहीं लेनी पर अगर एक दफार मिल गया और छोड़ दिया तो आपको एक दफार कपे पहन देने के बाद उसको एक साल वाशी नहीं करेंगे उसको समझ में आगया होगा इसे आज का लेसन मत समझियेगा क्योंकि यह लेसन नहीं था लेसन की तरफ हम आप जाएंगे आज के लेसन में आप अपनी जुबान को सलाम करने का आती बना लो इससे तूस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं और यह हखिकत है हम लोग मतलब आप यह गट एक लाया नहीं कहीं मैं उसने मुझे बैठे वे देख लिए उसने मुझे सलाम नहीं किया तो मैंने का मैंने भी क्यों कर दो वह सकता उस बिचारे नहीं या बिचारे नहीं देखा ही नहीं और हम लोग फाम फामे जो हो फुट से भी सलाम नहीं किया तो सलाम करने में हमें इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमान वीडियो आप तक पहुंच दो